नमस्कार आप देखरें न्यूजवल इंडिया आपके साथ मैं हूं काजो नरायन शुरुवात करेंगे दिन की बड़ी ख़बरों की प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने कोरोना से संबदित स्थिती पर देश के छे राज्यों के मुख्यमंत्रियों से बात चीट की है इस वर्च्वल बैठक में महाराश्ट के मुख्यमंत्री उद्व ठाकरे भी श् Hugमिल हुए मुख्यमंत्री ने प्रधान मंत्री को करोना की प्रसार को रोकने के लिए उठाय जा रहे कदमों और वैक्सिनेशन के संबन में जानकारी दी है वर्चल बैटर के दौरान बाचीत में महराष्ट के मुख्यमंत्री उदव ठाकरे ने प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी सर्फ समाजिक राजनीतिक और धार्मे कुद देश्यों के लिए लोगों को एक स्थान पर भीड से रोकने के लिए राष्ट नीती बनाने का आगरे किय प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के साथ बैचक में मुख्यमंत्री उदव बाला साहिब ठाकरे ने उन्हें कोरोना महामारी की दूसरी लहसरी पटने के लिए राज़े की तरफ से उठाए गए प्रभावी उपाईयों और वारस को लेकर तीसी लहर को कम करने के लिए कारि राज के मुख्यमंत्री उदव ठाकरे भी श्वामिल हुए ऐसे में उदव ठाकरे प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी को कहीं तरह के विकल्ब बताते हुए नजर आए हैं तो तीसी लहर से निपटने की पूरी तैयारी राजसरकार की होनी चाहिए ऐसा प्रधान मंत्री नर परिवारों में रहेंगे उन्हें 18 साल तक 2500 रुपए हर महीनी दिये जाएंगे और पढ़ाई समेत तमाम खर्चों के लिए 12,000 रुपए हर साल दिये जाएंगे तो हर्याना सरकार की ये पहल है जहां पर मनोहर लाल खटर ने बहुत बड़ा फैसला लिया है दरसल इस कोरोना काल में जिन बच्चों ने अपने मावाप को खो दिया उन बच्चों को हर महीने 25 सो रुपए दिया जाएगा दिली और हर्याना के बीच जारी जल विवाद को लेकर सियासी बयानबाजी का सिलसरा तेज हो गया है सिकड़ी में हर्याना की मुख्य मंतरी मनोहर लाल खटर ने इस मामले पर तीखी पर टिक्रिया देते हुए दिली के मुखे मंतरी अर्विन के जिवाल पर जमकर निशाना साधा है। अर्विन के जिवाल लगातार आरोप लगा रहे हैं कि हरियाणा सरकार दिली के हिस्से का पारी नहीं दे रहा है। अर्विन के जिवाल को कोस्ती हुई नजर आ रहे थी और बयानबाजी का दौर भी लगातार जारी था। अर्विन के जिवाल को कहा है कि वह विग्यापन का शौक रखते हैं इसे वजह से वह कुछ भी बयान दे देते हैं। महराज के पूर मुक्यमत्री कमलनात ने बुदवार को पेगसेस स्पाइवेर जासोसी मामले को लेकर केंदर की मूधी सरकार को निशाने पर लिया है। पूर्विसियम कमलनात ने का है कि पिछले कुछ दिनों में पेगसेस जासोसी मामला सामने आया और अगले 15 दिनों में ये मामला और गरमाएगा। उन्होंने कहा कि इस कार्ण से हमारे अधिकारियों पर सबसे बड़ा हमला हुआ है और जो हमारे अधिकार है उन पर भी पूरी तरह से निशाना साधा गया है। के कारकाल में मुबाईल फोन कंपनियों के जरिये लाखों लोगों की निगरानी की गई है। किया है जो कि अंतरास्तिय मीडिया संस्थान हैं। है ऐसे में यह जो पूरे मामले सामने आ रहे हैं फोन हैकिंग के मामले सामने आ रहे हैं यह उसी बीच के हैं। जिजरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इसराइल के दोरे पर थे तो सीधे तोर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर यहां पर कमलनात ने निशाना साधा है बिहार के SCST और OBC के लोगों को जार्खण में आरक्षन का लाप देने को लेकर सुपीम कोट में दायर स्पेशल लीफ पिटीशन पर सुन्माई की गई कंड़ पीच ने अटर्णी जोर्नल केके विणुपाल से उनका पक्ष्ट जानना चाहा कि इन सरकार के ओर से अटर्णी जोर्नल ने बताये कि पुनरगचन के बाद बने राज्यों में अनसूचित जन जाती के लिए अरक्षन एक समान ही रहेगा वहीं जार्कण सरकार के अपर महादिवक्ता अउनाभ चौधरी ने कहा है कि राज्य सरकार हाई कोट के बहुमत के फैसले कास समर्थन कर रहा है और उसका विचार है कि प्रार्टी को बिहार और जार्कण दोनों में आरक्षन का लाब उठाने के अनुमती नहीं दी जा सकत जार्कण राज्य के जो निवासी हैं उन्हें ही अरक्षन का लाब मिलेगा वहीं सुप्रीम कोट की खंड़ पीट ने सवाल रखा है कि क्या अरक्षन का लाब पा रहा अनुस्तूचित जादी का कोई व्यक्ति राज्य पुनरगठन के बाद बने राज्य में भी वहीं सु को लेकर किया गया है तो जो खास पिटीशन यहां पर रखी गई थी उसकर सुनवाई हुई है ऐसे में दोनों पक्षों ने अपनी अपनी बातें रखी है जार्कण सरकार के दो तुशमलों दो पांच लाग कर्मियों को जल्द ही महंगाई बता तौफा मिलेगा वहीं मुख्यमंत्री हिमर सोरेन ने अधिकारियों को इस मुद्दे पर प्रस्ताव बनाने का निर्देश दिया है मुख्यमंत्री सच्चिवाले के सूत्रों ने बताया है कि कोरुना के कारण जन्वरी 2020 में महंगाई भत्ते में बढ़ोत्री नहीं की गई थी केंद सरकार ने भी कुछ दिन पहले महंगाई भत्ते पर लगी रोग को हटा कर 17 फीस्ती से बढ़ा कर 28 फीस्ती करने का फैसला किया इसके बाद राज्य के करमचारी भी महंगाई भत्ता देने की मांग करने लगे हालत कि राज्य की वित्ते स्तिती देखते हुए इस फैसला लेना काफी जादा मुश्किल हो रहा है लेकिन इस पर निर्देश लगातार जारी किये जा रहे हैं दरसल इस कोरोना पीरियड में हिमन सोरेन का कहना है कि आर्थिक स्तिती चर्मरा गई है ऐसे में समय लग रहा है लेकिन हमने अधिकारियों को निर्देश दिया है जल्द ही दो लाग से जादा करमियों को महंगाई भत्ता दिया जाएगा पूरे देश में इस समय जनसंख्या नियंत्रन को लेकर चर्चा और सियासा दोनु गर्मा रही है इस बीच असम ने कदम और बढ़ा कर जनसंख्या सीना के गठन का एलान कर दिया जो मुसलिम बहुले इलाकों में जन्म वरिधी दर को कंट्रोल करीगी हेमन्त बिश्वा सर्मा जब से असम की मुख्यमंत्री बने हैं वो लगतार जनसंख्या नियंत्रन को लेकर बयान और काम दोनों करते दिख रहे हैं ताज़ा एलान जनसंख्या सीना को लेकर किया है हेमन विश्वा सार्मा ने कहा है कि राजसरकार जनसंख्या सीना तैयार करेगी सेना मुसलिम बाहुले इलाकों और ज्यादा जनसंख्या वृधी वाले इलाकों में तैनात होगी जनसंख्या सेना जागरुकता फैलाने और लोगों के बीच गर्ब निरोधत बाटेगी इसके लिए सरकार चार चपोरी शित्र के एक हजार युवाओं को शामिल करना चाहती है इसके अलावा दस हजार आशा कारेकरताओं की अलग फोर्स भी तयार होगी जो घर घर जाकर बर्थ कंट्रोल पर लोगों को जागरुग भी करेगी दरसल कॉंग्रिस विधाएक शर्मन अली एहमत के एक सवाल के जवाब में हेमत बीस्वा सर्मा ने ये जानकारी दी है तो जनसंख्या कंट्रोल को लेकर ये पूरी बाते निकल कर सामने आई है जहाँ पर असमसरकार ने जनसंख्या सीना का गठन करने की बात करी है जो कि मुस पाकर लोगों को जनसंख्या नियंत्रन को लेकर जागरुक करेंगी अर्शस के प्रमुक मोहन भागवत ने हिंदू-Muslim पर एक बार फिर से बयान दे दिया है मोहन भागवत कहते हैं कि हिंदुस्तान में 1930 से योजनाबत तरीके से मुस्लिमों की संख्या बढ़ाने की कोशि ना थी लिकिन ये योजनाब पूरी तरह काम्याब नहीं हुई है और देश का विभाजन होकर पाकिस्तान बन किया है सीए और नर्सी को लेकर मोहन भागवत ने कहा है कि इसका हिंदू-Muslimान विभाजन से कोई लेना देना ही नहीं है साथीनों ने दावा किया है कि कुछ ल मुसल्मान को नुकसान नहीं होगा नागरिता कानून से लेकिन वो ये भी बात रख रहे हैं कि 1930 के बाद से ही जान बूज कर मुसल्मानों की जिनसंग्या बढ़ाने की कोशिश हो रही है आपको याद होगा कि गाज़ेबाद में कुछ तिनों पहले ही मोहन भागवत ने द पिर से सियासी घमसान जो है वो इस बयान को लेकर छुड़ता हुआ नजर आ रहा है तमाम तरीकी की प्रतिक्राएं भी लगातार देखने को मिल रही है पंजाब में नवजोर सिंग सिद्धू को कॉंगरिस का प्रदेश अध्यक्ष बनाए जाने के बाद पार्टी खेमों में बटती हुई नजर आ रही है अब खबर है कि बुद्वार को नवजोर सिंग सिद्धू के साथ मंदिर दर्शन पर जो कॉंगरिस विधाय गए थे उनमें से सुद्धू को कॉंगरिस का प्रदेश अध्यक्ष बनाए इन विधायकों पर गैर कानूनी गतिविधिया जैसे अवैद खनन और अवैद शरा का धंदा करने के आरोप लगे हुए हैं कुछ विधाय कैसे भी हैं जिनोंने सियम अमरिंदर से मदद भी मांगी थी लेकिन सियम की तरफ से कोई प्रतिक्रिया नहीं मिली थी बुद्वार को नवजोर सिंग सिद्धू ने विधायकों संग एक तरह का शक्ती प्रदर्शन क कि आता जिसकी तबाम तस्वीरे शोशल मीडिया पर देखी गई इसमें वो स्वन मंदिर भी गए थे अमरिंसर के इस दौरे के दौरान सिद्धू के साथ कुल 48 विधायक थे इनमें से कुछ विधायक पंजाब CID के रडार पर हैं नवजोर सिंग सिद्धू के घर के बाहर साथ कपड़ों में मौजूदा CID के अधिकारियों ने खुद ये बात की जानकारी दी मीडिया को उनकी नजर अमरिसर में सिद्धू के घर जवा इन विधायकों पर थी बताया है कि वो सिर्फ अपनी ड्यूटी कर रहे हैं सूत्रों ने बताया कि कुछ विधायक और कुछ उनके सायोगी जो की सिद्धू के साथ थे उन पर कई गंभीर आरोप हैं इन अवैद कामों में वो लोग प्रत्यक्ष और आप प्रत्यक्ष रूप से श्वामिल है इसमें अवैद खनन और शराप का धंदा भी श्वामिल है देखिए सिद्धू को प्रदेश अध्यक्ष बना दिया गया है कैप्टन अमरिंदर अपनी सीट पर पूरी तरह से सवार हैं लेकिन कॉंग्रेस दो धड़ों में जरूर बटती हुई नजर आ रही है और यह खाई जो है और जादा गहरी हुई नजर आ रही है और तारिस विधायक उनके साथ थे जब वस्वण मंदिर क प्यास गए थे जहां उन्होंने शक्ति प्रदर्शन किया लेकिन उनमें से कई निधायक हैसे हैं जिन पर कई गंफीर आरूप भी लग चुकी हैं जिसको लेकर वो कैप्टन अमरिंदर से मदद भी मांग चुके हैं लेकिन इस पर अमरिंदर की तरफ से कोई भी प्रतिक्र देखने को नहीं मिली थी राजस्थान बोड आफ स्कूल एजुकेशन ने बारवी के परिणाम जारी किये जाने की तारीक और समय की घोशना करती है राजस्थान बोड की बारवी का रिजल्ट 2021 साइंस कॉमर्स और आट स्ट्रीम के लिए 24 जुलाई 2021 को शाम चार बजे जारी किया जाएगा और रिजल्ट राज्जे के सिक्षा मंत्री गोविन दोसना घूशित करेंगे राजस्थान बोड बारवी का रिजल्ट 2021 अधिकारिक वेबसाइड राज एजुकेशन बोड डॉट राजस्थान डॉट गॉर्मिन डॉट इंग पर जारी किया जाएगा रिजल्ट चेक करने के लिए चात्रों को अपना रोन नंबर दर्च करणा होगा सिक्षा विभाग राजस्थान ने हाल ही में एक ट्वीट में कहा 24 जुलाई 2021 को शाँ चार बजे सिक्षा मंत्री गोविन दोस्ताना कक्षा बारवी साइंस, कॉमर्स और हुमानिटिस स्ट्रीम का परिणाम जारी करेंगे इस दोरान राजस्थान मादमिक सिक्षा बोर्ड की अध्यक्स डॉक्टर डीपी जरॉली भी मौझूद रहेंगे इस साल राजस्थान बोर्ड ने अन्यराज बोर्डों की तरहा कोविन नाइंटीन महमारी के कारण कक्षा बारवी की परिक्षा रद कर दी थी बीस लाग से जादा चातर आरवी ऐसी कक्षा दस्वी और कक्षा बारवी के परिक्षा कर रहे हैं राजस्थान बोर्ड की दस्वी के लिए करीब बारा लाग चातरों ने रेजिस्ट्रेशन कराया था तो राइस्टान बोर्ड ने रिजल्ट की तारीख का एलान कर दिया है 24 जुलाई को शाम 4 बजे रिजल्ट जारी होगा जो अधिकारिक वेबसाइट लगातार नीज़वल इंडिया आपको बता रहा है उस पर जाकर आप अपना रिजल्ट देख सकते हैं आपको अपना रोल नंबर उसमें डालना होगा भातर जो बैंक की ओर्डर के बाग एक अगरसे बैंक एटियम पर इंटर्चेंज चार्ज में दो रुपए की बढ़ोतरी होगी जून में आरबियाई ने इंटर्चेंज चार्ज पर फाइनेशली ट्रांजेक्शन 15 रुपए से बढ़ा कर 17 रुपए और नॉन फाइनेशल ट्रांजेक्शन के रिए 5 से बढ़ा कर 6 रुपए करने की अनुमती दी थी इंटर्चेंज फीस, बैंको दुआरा, क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड से पेमेंट प्रोसेस करने वाले मोचन से लिए जाने वाला शुलक है संशोधे नियमों के अनुसा, ग्रहाक अपने बैंक के एटियम से हर महीने 5 फ्री टांजेक्शन कर सकेंगे ग्रहाक दूसरे बैंक के एटियम कॉपियों करके मेट्रोसिटी में 3 और नौन मेट्रोसिटी में 5 फ्री एटियम ट्रांजेक्शन कर सकेंगे जून 2009 में माफ कीजेगा जून 2019 में आर बी आई द्वारा गठित एक समीति के सुझावों के आधार पर ये बदलाव किये गए थे इंडियन बैंक एस्सेशन के ततकालीन अधियक्ष वीजी कंणन के रक्षता में गटे समीति ने एटियम ट्रांजेक्शन के इंटरचेंज स्ट्रॉक्चर पर विशेश ध्यान देने के साथ एटियम चार्ज के समिक्षा की थी तो एटियम से कैश निकालने के लिए अब आपका चार्ज बढ़ सकता है जी हाँ अगर आप एक बैंक से दूसरे बैंक के एटियम से पैसा निकालना चाहरे हैं तो अगर आप मेट्रो सिटी में रहते हैं तो तीन बार तो आपका कोई चार्ज नहीं लेगा लेकिन अगर अगर तीन बार से जादा निकालते हैं एक महिने में तो आपको चार्ज देना होगा अगर आप नौन मेट्रो सिटी में रहते हैं तो यह आपके लिए पांच बार की सुविधा है पांच बार आप बिना किसी चार्ज के ट्रांजेक्शन कर सकते हैं लेकिन पांच बार के बाद नौन मेट्रो सिटी में भी आपको चार्ज देना ही होगा एक अगस्ते यह जो पूरी प्रक्रिया है वो लागू होने जा रही है क्रिशी कानून के विरोध में जारी किसानों के आंदोलन का आज नया पड़ाव शुरू हो गया है दिली पूलिस ने किसानों को सुभा ग्यारा बजे से पांच बे तक प्रदर्शन करने की जासत मिली है किसानों को प्रदर्शन को देखते वे दिली की टीक्री सुभू घाज़िपूर बौजर और जंतर मंतर पर सुरुक्षा के कड़े इंतजाम किये हुए है अलग-अलग लाकों से किसानों का दिली पहुचना शुरू हो गया है किसान ने था राकिष्टिकेद गुरुवार सुभा घाज़िपूर बौजर से सिंगु बौजर रवाना हुए है राकिष्टिकेद के मताबिक बसों से पहले सिंगु बौजर जाये जाएगा राकेश्टिकेट आगे कहते हैं कि बसों से सबसे पहले सिंगू बॉर्डर हम जाएंगे उसके बाद जब कक संसद का सत्र चलेगा हम लोग जंतर मंतर पर ही अपनी किसान संसद चलाएंगे यानि कि किसानों की तरफ से शांतिपुन तरीके से ये घिराव की बात की जारी है इस प्रदर्शन की बात की जारी है लेकिन ये कितना शांतिपुन रहेगा ये तो दिन चड़ते चड़ते पता ही चलेगा लेकिन दिल्ली पुलिस पूरी तरह से तयार है ग्यारा से पांच ब अंतर पर ही अपनी संसर चलाएंगे उसके बाद हम संसर का घेराफ करेंगे उद्रकाशे में माजगाओं की आबदा का कहर थमा ही नहीं था कि गंगोत्री धाम से महस 30 किलो मीचर पहले धराली कस्पे में खीर गंगा का जलस्तर बढ़ने से इस थानी निवासियों में अफरत अफरी का महौल पैदा हो गया है खीर गंगा का बहाव इतना ज्यादा हो गया है कि गंगोत्री नैशनल हाईवे के ओपर बने पुल्स से बहने लगी है आपको बता दें कि खीर गंगा साल 2018 में तबाही मचा चुकी है खीर गंगा में अचानक जलसतर बढ़ता हुआ है जो निचले इलाके है वहाँ पर अफरत अफरी का महौल है तीमें पूरी तरह से तयार है और जो निचले इलाकों में लोग रह रहे हैं जो बिलकुल नदी से सटे हैं उनको सुरक्षित स्थानों पर पहुंचाया जा रहा है तो थराली जगा है जहां पर अफरत अफरी का महौल बना हुआ है लगतार बारिश के वज़े से नदियों का जलसतर बढ़ रहा है ऐसे में जो निचले इलाके हैं उनमें तबाही का मंज़र देखा जा सकता है देश में एक बार फिर कोरोना के आकड़ों में उच्छाल देखने को मिला है पिछले 24 गंटों के दरान देश में 42,000 से जादा नई मामले सामने आए हैं जिन में सबसे जादा केरल में 16,000 से जादा मामले दर्ज के गए हैं महराश्ट में 9,000 तमिलाडू में 1,000 नई मामले दर्ज के गए हैं वहें पिछले 24 गंटों में 3,000 से जादा लोगों की मौत की सूशना आई है महराश्ट में 62,00,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 मंगाल में 15 लाग से जाधा मामले हैं दिल्ली में भी 14 लाग से जाधा मामले सामने आचुके हैं तीसरे वेफ को लेकर प्रधान मंजूरी नरिंद्र मोदी तमाम Mokhy Μंजू नियुसा से बाच् equipo कर रहे हैं राजर सरकारे अपनी जनता को लगातार अलर्ट कर रही है जो जिलो के जिलादिकारी है वो लगातार पूरी तरह से पुलिस फोर्स को अलर्ट कर चुके हैं कि कोई भी लापरवाही नहीं होनी चाहिए कोर्णा पर्चकोस का पुरा पालन होना चाहिए लेकिन उसके बावजूद भी केरल में मामले बढ़त उनको जरूर फॉलो करवाना हुगा। इसके साथ ही कावडियों के रोप में हरद्वार पहुंचने वाले लोगों पर मुकादमा दर्ज करने की चताबनी भी साशन की दरफ से दे दी गई है। वो पूजा करें और ऐसे में यहां पर अगर उर्की विधायक की बात की जाए तो इन्होंने बहुत अच्छी पहल शुरू की हैं। जो लोग हैं उनके घर घर तक गगाजल पहुंचाया जाएगा और साथी साथ उनसे अपील की जा रही है कि घर में ही वो जलावी शेक करें। और कोई हर दुआर हर की पैड़ी पर ना पहुंच सके ऐसे में प्रशासन को भी पूरी तैयारी के लिए बोल दिया गया है। है कावन यहां पर आता था गंगा जल लेने और सब की आस्ता जूड़ी थी और सभी लोग अपने अपने शिवालें में अपने घर जाकर गंगा जल जुए शिवलिक पर चड़ाय करते थे तो करुड़ा मामारी के वैसे सारे तो हर जाए उनका ट्रेंड है वो चेंज हो रह पर अपनी आसा तो सगीत नी होगी है अपना संसकार तो नहीं हम छोड़ सकते तो इसी के तहत हमने प्रोग्राम बनाए कि गंगा जली हम लोग घर घर तक पहुचाएंगे और ना सिर्फ बूड़की में वह से तोल फ्री नबर देंगे वह अगर बाहर भी गंगा जली पर आरोपों की जड़ी लगा दी है बीजेपी की प्रदेश अध्या संजेज जयस्वाल ने कहा है कि कॉंग्रेस अपने ही नेताओं की जासूसी करवाती रही है संजेज जयस्वाल के आरोप है कि मनमोहन सिंग की सरकार में पीच दमरम से लेकर पड़ा मुखरजी तक के फ का है कि कॉंग्रेस ने प्रणा मुखरजी और पीच दमरम तक की जासूसी करवाई है आपको इतादें कि पेगसेस मामला ठमने का नाम नहीं ले रहा है और इसको लेकर बीते कई दिनों से आरोप प्रत्यारोप का दौर लगातार जा रही है कॉंग्रेस सरकार पर आरोप ल जी हो चाहे वो पीच दमरम हो इनके नाम लगातार सामने आए थे पिली भी इतने साथ ब्लॉकों में ब्लॉक प्रमुख पद के लिए शौपत ग्रेंड समारों को आईजिन किया गया जुसमें लरोरी खेडा ब्लॉक प्रमुख अज़सिंग गंगवार सहीत मंच पर उनके भाई MLA संज़सिंग गंगवार सहीत सैक्रों की संख्या में जहां बिना मास्क और कोविड नियमों को लंखन करते हुए बीज़ोपी नेता नजर आए कोर्णा की दीसी लहर का डर ना तो इन माननियों को है और ना ही नव निर्वाचित चुने हुए शेत्र पंचायत अध्यक्षो और उनके सदस्य को है तो तस्वीरे आप देख सकते हैं श्रपत ग्रेंट समारों का आयजन हुआ लेकिन यहां पर कोविड नियमों की जम कर धच्या उड़ाए गई है तो देखा आपने किस तरह से कोविड नियमों की यहां पर धच्या उड़ाए गई हैं उत्तर प्रदेश में ब्लॉक प्रमू को कि चुनाव हुए थे और अध्यक्षों को कि चुनाव हुए थे उसको लेकर जगा जगा पर हम देख रहे थे कि किस तरह से वीज़पी नियत कोरोना की धच्या उड़ाते हुए नज़र आ रहे हैं कोरोना नियमों की अंदेखी करते हुए नज़र आ रहे हैं तिलाल कले इतना ही आप बने रहे हैं न्यूस्वल इंदिया के साथ